Hello viewers, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाने जा रहे हैं hung curd. इसका क्या क्या यूज होता है, किन किन रेसिपीज में, ये मैं आपको बता रही हूँ। जैसे पनीर टिक्का खाना है, श्रीखंड है और अम, अमरखंड है एंड Curd sandwich है। तो उसके लिए हमें ये hung curd की ज़रूरत होती है। तो हम इसको कैसे तैयार कर सकते हैं घर पर, तो मैं आपको इसकी रेसिपी बताने जा रही हूँ। तो आप मेरा वीडियो पूरा देखिए और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि जो भी नोटिफिकेशन आए तो आप मेरे वीडियो को पूरा देख सकें। तो अब मैं वीडियो स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए मैंने ये दही ले लिया है। ये ताज़ा दही है, आपको खट्टा दही नहीं लेना है इसके लिए, क्योंकि हम फ्रेश दही को खाने के यूज में ले रहे हैं तो खट्टा दही नहीं होना चाहिए। तो इसमें जो ये पानी होता है, देखिए मैं दिखा रही हूँ, इसमें पानी होता है काफ़ी सारा। तो हमें ये पनीर टिक्का वगैरह को मैरिनेट करने के लिए बिना पानी का दही चाहिए होता है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, एक मैंने ये बर्तन ले लिया है और इस पर मैं एक क्लॉथ बिछा दूंगी। मसलिन क्लॉथ होता है, आपके पास कोई भी कॉटन का क्लॉथ हो तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। और ये मैं कॉटन का क्लॉथ इस पर बिछा रही हूँ। ये देखिए मैंने इस पर लगा दिया है अच्छे से और इसमें ये मैं पूरा ही दही डाल दूँगी। ये देखिए पूरा दही इसमें बाउल में डाल दिया है। नीचे आप जो भी बाउल लगाएं वो थोड़ा बड़ा लें, जिससे कि ये पानी निकालने के लिए ये हमें इसमें बड़ा बाउल की ज़रूरत होती है। और अब हम इसको इसको पूरा कर डाल देंगे और इसको बांध देते हैं। देखिए इसको मैं बांध रही हूँ। ये चारों तरफ से पकड़ के इस तरह से इसको बांध दिया जाता है। थोड़ा सा पट्टी जैसा कपड़ा ले सकते हैं तो आप उससे इसको बांध सकते हैं। और क्योंकि हमें इसका पानी निकालना है तो इसके नीचे बर्तन को लगा के रखें, नहीं तो ये पानी फैलेगा और आपका जो नीचे स्पेस है वो गंदा हो जाएगा। तो इस तरह से बांध के मैं इसको लटका नहीं रही हूँ, मैं इसका एक और नया तरीका दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने ये जाली ले ली है। आपके पास इस तरह की जाली नहीं हो तो आप यो दूध के ऊपर चलनी रखते हैं, आप उसको रख के उसके ऊपर इस तरह से इस क्लॉथ को रख सकते हैं। तो ये पानी इसका निकलता रहेगा उसके नीचे से और इसको दो से तीन घंटे के लिए इसको ऐसे ही रखा छोड़ दें तो ये पानी ऐसे निकलता रहेगा और इसका ये बिल्कुल ड्राई जैसा हो जाएगा।
तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो ये मैंने ये बांधने का तरीका आप ज़रा अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि ये बांधने के बाद हमें इसको लटकाना भी होता है और ये खुल ना जाए, इसलिए इसको अच्छे से बांधना चाहिए।
तो अब मैं इसके यूज बता देती हूँ कि इसको कहाँ कहाँ यूज करते हैं। जब हम पनीर टिक्का बनाते हैं या फ्राइड पटाटोज़ वगैरह ऐसी कुछ रेसिपी बनाते हैं तो हमें इसकी hung curd की ज़रूरत पड़ती है, और क्योंकि यदि इसमें पानी रहेगा तो हमारा जो रेसिपी है वो अच्छा नहीं बनेगा। तो आपको इसका पानी रिलीज करना बहुत ही ज़रूरी होता है।
ये लीजिए फ्रेंड्स, इसको एक घंटा हुआ है अभी, तो मैं इसको खोल के दिखाती हूँ। ये मैंने दही बांध के आपको दिखाया था। एक घंटे में इसका पानी ज़्यादातर निकल चुका है। ये थोड़ा सा अभी और हमें बांधना है, बट
ये देखिए पनीर टिक्का के लिए ये हमारा दही बिल्कुल तैयार है। hung curd इतना ही पानी इसका निकालना चाहिए, क्योंकि हमें इसमें मसाले मिक्स करने हैं और उसको हमें वेजिटेबल्स पे रोल भी करना है, तो हमें ज़्यादा नहीं सुखाना है इसका पानी। और यदि आप कुछ और रेसिपी बनाते हो, जैसे और भी कुछ रेसिपीज हैं, उनके लिए आपको इसका पानी ज़्यादा सुखाना पड़ता है। तो हम हमारा ये पनीर टिक्का के लिए बिल्कुल ही रेडी है। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा और ऐसी ही जानकारी भरा वीडियो मैं लाती रहती हूँ। और आपको यदि मेरी वीडियो अच्छी लगती है और मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगता है तो, तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। और आगे घंटी का बटन दिया गया है तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत thank you. और ऐसे ही वीडियो मैं लाती रहूँगी। तो जय हिंद, जय भारत।